आज मैं mutton की रेसिपी लेके आई हूँ जो Pressure cooker में बनाना है और बहुत ही आसान तरीक़ों से ये बनकर तैयार हो जाएगा। बस कुछ बातों का ध्यान रखना है, मैं टिप्स के साथ बताऊंगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखें। आप सभी का स्वागत है प्रीतिज़ मैजिक कुकिंग में। तो आइए चलते हैं हमारे किचन और जानते हैं कैसे बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दो केजी mutton लिया है। mutton को अच्छे तरीके से धो लें और यहाँ पे वन एंड हाफ के जी प्याज लिया है, छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है प्याज। प्याज आप दो के जी भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे तीन चम्मच जीरा लिया है और धनिया पाउडर लेना है दो चम्मच। इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालें। काश्मीरी मिर्च डालें एक चम्मच, आप हरी मिर्च भी ले सकते हैं। और यहाँ पे तीन से चार टुकड़ा अदरक का लेना है, छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लें। और सात से आठ कलियाँ आपको लहसुन का लेना है। दो प्याज कटे हुए ले लें और दो टमाटर ले लें। यहाँ पे टमाटर को भी कट कर लें और करी पत्ता ले लें दो, और इसे अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें मसाले को। तो मसाले तैयार हो गए हैं। अब इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें। नमक आप स्वाद अनुसार ले सकते हैं। तब तक Pressure cooker को थोड़ा गर्म किया है और सरसों तेल डाल लें आप। यहाँ पे सरसों तेल आपको एक छोटे कप से एक कप डालना है। और सरसों तेल में जब थोड़ा धुआं आने लगे तो इसमें जीरे का फ़ोरन डालें दो चम्मच, दो लाल मिर्च डालना है और कड़ी पत्ता डालना। फ़ोरन अच्छे से पक जाए तो इसमें सारे कटे हुए प्याज को डाल दें। प्याज को ज़्यादा पतला कट ना करें, आप जिस प्रकार देख रहे हैं फ़ोटो में वैसे ही करें। और इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा सा कम आंच करके सबको मिला लें, भून लें। इसे गोल्डन होने तक नहीं भूनना है। mutton बनाने के लिए आप इसे ज़्यादा नहीं भूनें। और यहाँ पे जो भी मसाले अभी ग्राइंड किए थे सारे मसाले को इसमें डाल देना है और इसे स्लो आंच पे दस मिनट के लिए पकाना है। नमक आप स्वाद अनुसार ले लें, मैंने यहाँ पे दो चम्मच लिया है नमक, छोटे चम्मच से। और सभी को अच्छी तरह से मिला लेना है मसालों को। आप देख रहे हैं ये इतना ही भूनना है जितना दिख रहा है, ज़्यादा नहीं भूनना है। और mutton के सारे पीसेस को डाल दें, धीरे धीरे करके सारे पीसेस को डालें आप। आँच को कम ही रखें, आँच को ज़्यादा तेज़ ना करें।
आप इसे Pressure cooker में बहुत आसानी से बना सकते हैं। Pressure cooker में mutton बहुत ही अच्छे से गल जाता है और अच्छा टेस्ट आता है और बहुत आसानी से भी बन जाता है। mutton को अच्छी तरह से मसाले में मिला लेना है और इसे दस मिनट के लिए पकाना है। आप इसे भूनते रहें, जितना अच्छा भूनते हैं उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे दस मिनट के लिए भूनें और फिर इसे ढक लें किसी भी चीज़ से। पानी नहीं डालना है, mutton से पानी खुद ब खुद आता है। अगर mutton से पानी आ रहा हो तो आपका mutton फ्रेश है। और बीच बीच में चेक करते रहें। इसे भूनने में और कुछ इस प्रकार से आप ढक कर पकाने में बीस मिनट लगता है। स्लो आंच पर ये पकेगा तो बहुत टेस्टी होता है। तो बीच बीच में आप ढकते रहें और इसे भूनते रहें। आप देख रहे हैं कलर चेंज हो रहा है। अभी यहाँ पे इसमें मीट का मसाला डालना है तीन चम्मच, और गरम मसाले में आप इलायची और लौंग जो भी आपके घर में हो आप मिला लें, वो भी डाल दें पीस कर। और इसे एक विसल तक, एक सीटी तक प्रेशर कुक कर लें। एक सीटी के बाद इसे प्रेशर कुक को Pressure cooker को खोल कर देखें, कितना अच्छा, बहुत टेस्टी दिख रहा है। ये पककर तैयार हो गया है mutton. आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी होता है और ये बिल्कुल आसान तरीका है जैसा आपने देखा। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो कृपया आप इसे शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं। आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा ये mutton का रेसिपी। अगर आपको अच्छी लगी रेसिपी तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले नए रेसिपी के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके।